सु, सुशासन बाबू की सरकार है।
कभी डरा है। ए सुनिए, मर्द लाठी लेके मर्द लाठी लेके जाएगा, हम लोग हंडी बर्तन छोलनी करछुल सब लेकर के जाएँगे। हथियार हमको अपना घर में है, कहीं खरीदना नहीं होगा गोली। हम गोली से डरने वाले नहीं है, हम आदमी के समूह में आवाज में ताला बंद करेंगे। हम लोग ओपीडी को नहीं बाधित करेंगे। नीतीश कुमार कौन है? वो भी तो दस महीना पेट में रह करके निकला है कहीं से। वो भी तो कहीं कोई दाई माई उसको किया था, उसको भी बाल बच्चा तो कहीं हुआ था, कोई दाई माई किया था, जाएगा कहाँ? उस दिन बोल रहे थे कि सात साल का जेल होगा, सरकारी काम का बाधा करोगे, तो क्या ये आशा कि, किसका काम का कर रहा है? सरकार का काम कर रहा है कि नहीं? बैली खेत खलिहान वाला का। चाचा भतीजा मुर्दाबाद, मोदी सरकार मुर्दाबाद, मोदी सरकार मुर्दाबाद।
तानाशाही नहीं चलेगा, नीतीश कुमार हाय हाय। आपने ये नारा सुना होगा दोस्तों। इसी प्रकार का नारा जो है इस देश में हर वो लोग लगाते हैं जो अपने आप से और अपनी ज़िम्मेदारी से, अपनी नौकरी से, अपनी कमाई से कहीं ना कहीं खुश नहीं है। चाहे आप देश के अंदर या बिहार के अंदर होने वाले छात्र आंदोलन का इतिहास पढ़िए, चाहे आप जो है अभी चल रहे किसान सलाहकार का आंदोलन को देखिए और पढ़िए और सुनिए, तो आपको कहीं ना कहीं जो है सरकार के खिलाफ जो है आवाज़ बुलंद करते हुए लोग दिखेंगे। और अभी मैं जिस जगह पर खड़ा हूँ दोस्तों, ये कोई और जगह नहीं बल्कि जिला अररिया का ये कुर्साकांटा प्रखंड का पीएचसी में इस वक्त मैं खड़ा हूँ। और आशा और उषा ये तमाम वो लोग हैं जो सरकार को बैकफुट पर लगातार लाने का जो है प्रयास कर रहे हैं और धरना ये लोग जो है कर रहे हैं और नीतीश कुमार जी के खिलाफ जो है ये हाय हाय के नारे भी बुलंद कर रहे हैं। काहे नीतीश कुमार जी के, हेलो, काहे नीतीश कुमार जी को हाय हाय के नारे आप जो है लगा रहे हैं नीतीश कुमार जी?
नीतीश जी को क्यों नहीं करेंगे हम लोग हाय हाय? नीतीश जी बदलू सरकार जो हो गए हैं तो करना तो होगा ही ना हम लोग को। हम लोग तो बीजेपी का भी देख लिए हैं, मेरा बीजेपी भी मेरा पेट पे लात मारा है, क्योंकि उस टाइम में भी जदयू और बीजेपी का सरकार था। 2006 से हम लोग हैं यहाँ पे। जब आशा का दिया गया था शिशु मृत्यु को दर में कमी लाना, दर तो कमी ला दिए, लेकिन उसके बाद बाकी जो चौवन काम दिया है वो कब लिखाया था उस दिन हमको कि तुमको चौवन काम होगा। आज जो प्रभारी है कुर्साकांटा का जो उस दिन बोल रहे थे कि सात साल का जेल होगा, सरकारी काम का बाधा करोगे, तो क्या ये आशा कि, किसका काम का कर रहा है? सरकार का काम कर रहा है कि नहीं? बैली खेत खलिहान वाला का काम कर रहा है।
खेत खलिहान वाला का हम कहना चाहते हैं, कोरोना काल में मेरा जो काम कोरोना काल में जो हम लोग काम किए थे, हमारी आशा एक हज़ार, जिसको कोरोना काल में आप लोग देखे होंगे कि एक तरफ़ आशा और एक तरफ़ पेशेंट जाते थे, ईख दे करके वो बारी दे करके भागता था, कुल्हाड़ी लेकर के मारने के लिए करता था। चार साल हम लोग मकसद, लेकिन सरकार ने हमको क्या पैसा दिया आप लोग को जानकारी नहीं होगा। तीस दिन काम किए कोरोना काल में, चार साल काम किए, लेकिन एक महीना में हम लोग को चार सौ रुपया दिया। क्या हम लोग हड़ताल पे नहीं जाएँगे? क्या छोड़ देंगे कि पलटू सरकार को या मोदी सरकार को? क्यों नहीं नीतीश कुमार लिख करके देता है केंद्र सरकार को? उसको लिख करके देना है कि आशा हमारी यहाँ काम मृत्यु दर कम लाई है, वो लिख करके दे केंद्र सरकार को। क्यों नहीं दे रहा है? अपना पेट क्यों कुड़िया रहा है?
अच्छा, सुने हैं कि महज चौंतीस रुपए प्रतिदिन जो है आशा काम करती है।
आशा चौंतीस रुपया नहीं, अगर एक पोलियो का काम करता है तो एक दिन का पचहत्तर रुपया कहीं कहीं अभी भी मिल रहा है, कहीं कहीं एक सौ रुपया मिल रहा है। ये दोगलापनी है। आशा चौदह दिन काम करती है बीटा ये ओ आर एस खिलाने में, लेकिन उसको रुपया मिलता है एक सौ।
चौदह दिन में एक सौ,
एक सौ।
वाह रे सुशासन बाबू की सरकार, चौदह दिन में एक सौ रुपया। अब बताइए, आजकल जो है कहीं ना कहीं पाँच सौ हजार रुपया लोग जो है एक दिन में फूक देते हैं, लेकिन चौदह दिन आप जो है दिन रात काम कीजिए, मेहनत और जद्दोजहद के साथ काम कीजिए, अपना पसीना को सर का पसीना पाँव में लाइए, तब जो है कहीं ना कहीं आ, कितना मिलेगा?
एक सौ रुपये।
एक सौ रुपया। डूब के मरना चाहिए। तो नीतीश कुमार जी हमेशा जो है कहीं ना कहीं सत्ता परिवर्तन करने में अपना समय को बर्बाद कर देते हैं। और सबसे बड़ा जो है इतिहास बन रहा है इस बात का कि लोग हमेशा आए दिन जो है दिन फ्रंट फुट पर आकर के कभी पटना के गांधी मैदान में, कभी पटना के जो है डाक बंगला चौरास्ते पर आकर के धरना करने पर मजबूर हैं। आज वही हाल बिहार में आशा लोगों का है कि आज जो है जगह जगह आशा लोग अपनी मांगों को लेकर कहीं ना कहीं धरना पर है। क्या वो मुख्य मांग है आप लोगों का?
हमारी नौ सूत्री मांग है।
जी।
कोरोना काल में जो हम लोग काम किए थे वो एक हज़ार रुपया आशा का दे, हमारी फैसिलेटर जो पाँच सौ रुपया था वो रुपया दे, हमारी चौदह महीना का अठारह में जो हड़ताल किए थे चौदह महीना तक का अभी तक रुपया नहीं दिया है, वो रुपया हमको दे। हम प्रभारी से बोलना चाहते हैं, कुर्सा का प्रभारी से, कि आपने जो क्या दवा दे करके उसको गिरफ़्तार का धमकी दिए हैं। आपने क्यों नहीं अलॉटमेंट मंगाई? उसके लिए आशा जाएगा हड़ताल करने के लिए।
क्या कह रहा है कि जेल भेज देंगे?
हाँ जेल भर देंगे, गिरफ़्तार करेंगे, सरकार का काम बाधित नहीं कर सकते। तो हम लोग सरकारे का काम किए हैं ना तो मेरा बकाया पैसा डालिए। उसके बाद मेरा नौ सूत्री मांग है, आशा फैसिलेटर को बीस दिन का काम लेता है और काम कराता है तीस दिन। रुपया कितना देता है बीस दिन में? तीन सौ रुपया दिन देता है बीस दिन का छः हज़ार रुपया फैसिलेटर का। सुन लीजिए, उस हमारा मांग है कि एक हज़ार रुपया जो प्रोत्साहित राशि जो लिख करके दिया घोटाला जो किया सरकार उस टाइम में, उसको हटा करके एक हज़ार के बाद में बढ़ाया जाए और प्रोत्साहित को जो लिखा हुआ है उसको हटाया जाए। उसके बाद हमारी आशा और फैसिलेटर का पाँच सौ रुपया का हिसाब से डेली का तीस दिन का काम दे। हम लोग बारह बजे रात तक काम करते हैं, हमारी कुछ आशा कम है पढ़ी लिखी, उसका भी काम करना पड़ता है बारह बजे रात तक एक फैसिलेटर का। तो ये दूर दिन का दिन हमारी जो मौलिक बुनियादी अधिकार है जो सरकारी कर्मचारी घोषित करे, आ, पेंशन दे, ग्रेजुएट का सुविधा दे, अन्य तमाम मांगे हम लोग का मांग है। और हम लोग आशा लोग से यही कहना चाहते हैं, आप लोग इधर उधर प्राइवेट में या कहीं मत जाए, क्योंकि प्राइवेट में अगर आप लोग जा रहे हैं तो वो चीज़ सरकार के घर में जा रहा है, उसका गिनती जा रहा है, गिनती नहीं होने देंगे। और हम अभी समाज के साथ भी हम लोग दुश्मन बन के रहेंगे। इसलिए
कहाँ कहाँ जाइएगा अपनी मांगों को लेकर? नीतीश कुमार जी सुनने वाले नहीं हैं।
सुनने वाला नहीं है तो हम लोग उसका जो अभी चुनाव आने वाला है फिर कहाँ जाएगा वो?
बोले ना जेल में डाल देगा।
जेल में डालेगा, जेल को भी सफ़ाई करेंगे हम लोग। तेरह दिन लखीसराय में हमारी आशा हड़ताल पे गई थी और जेलर काल जोड़ लिया, दीदी हमसे सिंदूर टिकली मत मंगवाइए, और वहाँ पे भी साफ़ सफ़ाई करवा दिया।
अच्छा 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 अभी भाजपा के जो नेता लोग थे वो पैदल यात्रा जब कर रहे थे तो उनका चुतड़ फुला दिया था नीतीश कुमार जी का प्रशासन।
उससे डरने वाला रहा, आखिर तो पैदल यात्रा तो किया, अपना हक के लिए तो दौड़ा।
आप लोगों को डर वरना है।
एकदम डर नहीं है।
औरत कभी डरा है?
सु, सु, सुशासन बाबू की सरकार है।
ए सुनिए, मर्द लाठी लेके मर्द लाठी लेके जाएगा, हम लोग हंडी बर्तन छोलनी करछुल सब लेकर के जाएँगे। हथियार हमको अपना घर में है, कहीं खरीदना नहीं होगा गोली। हम गोली से डरने वाले नहीं हैं। हम आदमी के समूह में आवाज में ताला बंद करेंगे। हम लोग ओपीडी को नहीं बाधित करेंगे, हम लोग डिलीवरी को बाधित नहीं, लेकिन मेरी आशा वहाँ पे साइन नहीं करेगी। और उसके बाद बाकी जहाँ भी है हम लोग का मन जहाँ जहाँ होगा वो करेंगे, चाहे देख लो क्या करता है। अगर वो गिरफ्तार करता है कुर्सा प्रभारी तो हमारी जिला का सब आशा यहाँ पे मौजूद होंगे। देखे तीन सौ जेल में जगह है, यहाँ एक लाख पंद्रह हजार आशा है, कितना को बंद करेगा, कितना को दम है सरकार को, हम देख लेंगे।
लोकतंत्र है और अभिव्यक्ति की आज़ादी इस देश के संविधान ने, वो संविधान जिस संविधान के निर्माता हमारे बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर हैं, और इस देश का संविधान ने हमारे तमाम वो हिंदुस्तानी भाइयों को अभिव्यक्ति की आज़ादी दी है। अपने हक के लिए बोलना, लड़ना, अपने हक के लिए शांतिपूर्वक धरना प्रदर्शन करना, ताकि शांतिपूर्वक धरना प्रदर्शन करने से, क्योंकि इतिहास में भी है कि सत्ताएं भी बैकफुट पर आई है और कहीं ना कहीं घुटने के बल वो जमीन पर गिरे हैं। तो आप लोग जो है इस प्रकार के शब्द का इस्तेमाल करते हैं कि जेल में डाल देंगे, तो कहीं ना कहीं आपके जेल में डालने वाले शब्द से ये महिलाएं जो है डरने वाली नहीं है।
नहीं डरने। और अभी जो मणिपुर में जो हुआ है, महिला को नंगा करके जो मतलब दुर्गंजन किया है, उस पर भी हम लोग हड़ताल पे हैं, उसके लिए भी, क्योंकि एक महिला कहीं कोई भी हो, पार्टी का हो या कहीं समाज का महिला का वस्त्र अगर नंगन करता है तो हम लोग को भी वस्त्र नंगन किया है, उनके लिए भी समर्थन में हम लोग हड़ताल पे हैं।
अच्छा, मणिपुर वाले घटना में भी।
जय जी, और हम लोग जिला स्तर पे उस चीज़ के लिए भी समर्थन करेंगे, अपना मांग के साथ उन महिलाओं के लिए भी हम अथी करेंगे समर्थन।
अच्छा, अंतिम मेरा सवाल होगा, यदि नीतीश कुमार जी सुशासन बाबू की सरकार कहते हैं अपने आप, अगर वो आप लोगों के मांगों को पूरी न करे तो आप लोग कहाँ तक जाइएगा?
हम लोग हड़ताल में रहेंगे।
हम लोग हड़ताल
जब तक हम लोग का मानदेय नहीं होगा तब तक हम लोग हड़ताल पर रहेंगे, लड़ते रहेंगे।
जितना दिन हड़ताल करना चाहे जितना दिन हड़ताल करना पड़े।
एक सौ चौंतीस दिन हड़ताल किए, एक हजार रुपया दिया, जाएगा कहाँ? देना तो उसको पड़ेगा, चाहे उसका कुर्सी हम तोड़ देंगे या टांग तोड़ देंगे, आएगा फिर यहीं पर मांगने के लिए।
नीतीश कुमार जी को धमकी दे रहे हैं।
एकदम नीतीश कुमार कौन है? वो भी तो दस महीना पेट में रह करके निकला है कहीं से, वो भी तो कहीं कोई दाई माई उसको किया था, उसको भी बाल बच्चा तो कहीं हुआ था, कोई दाई माई किया था, जाएगा कहाँ वो?
महिला का दर्द कहाँ से कहाँ से बुझेगा?
नीतीश कुमार जी कहीं ना कहीं इन महिलाओं का भी दर्द और तकलीफ को आप देखिए, इन लोगों के साथ आ, कहीं ना कहीं जो इन लोगों की मांगा है, नौ सूत्री मांगा है, बाकी इनका जो है इनको स्वास्थ्य विभाग में सरकारी कर्मचारी इन लोगों को घोषित किया जाए, क्योंकि यही वो लोग हैं जब रात के एक बजे आपकी बेटी को समस्या होगा तो यही वो आशा है जो आपको जगह करके लेकर के जहां भी ले जाना होगा ये लोग लेके जाएंगे। आपकी तकलीफ के वक्त, आपके दर्द के वक्त, आपके बुरे समय के वक्त ये लोग हमेशा खड़े होते हैं। यही बात है, है ना?
जी हाँ, हाँ यही
और कुछ कहना चाहिएगा?
हम सरकार से यही कहना चाह रहे हैं कि हम सारी महिला इतना प्रयास से हम लोग बैठे हुए हैं, अगर वह दो दिन में माने, दो महीना में माने, छः महीना में माने, मना कर ही दम तोड़ेंगे तब तो हम हड़ताल, चाहे इसका स्वास्थ्य चूल्हा भाड़ में क्यों नहीं चले जाए, स्वास्थ्य का काम चूल्हा भाड़ में क्यों नहीं चले जाए, इसके लिए हम लोग दम नहीं तोड़ेंगे।
चलिए बाकी इस वीडियो को देखते रहिए और इस वीडियो को देखने के लिए तमाम दोस्तों का, भाइयों का बहुत बहुत आभार, शुक्रिया, शुभकामनाएं।
आपको कोई नहीं भगाएगा, आइए।
जय हिंद।